दोस्तों, आज के अपनी इस वीडियो की शुरुआत करेंगे एक कहानी से। कहानी मोहन की। मोहन भारत का एक नागरिक है और काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकली एक्टिव है। वो हर दिन अपने दोस्तों से मिलकर भारत में चल रही गतिविधियों पर चर्चा करता है। बाद में सोशल मीडिया पर जाकर अपने विचार अभिव्यक्त करने से भी नहीं चूकता। तीन साल पहले मोहन ने अपनी कंपनी के सभी कर्मचारियों को इकट्ठा कर एक ऑर्गेनाइजेशन, एक एसोसिएशन का गठन किया ताकि वे सब अपने अधिकारों को सुरक्षित कर सकें। लास्ट ईयर मोहन और उसकी पत्नी ने ये डिसाइड किया कि वो नॉर्थ ईस्ट की सेवन स्टेट्स भ्रमण करने जाएंगे। वहां से लौटकर मोहन ने ये मन बनाया कि क्योंकि मेघालय की राजधानी शिलोंग उसे बहुत ज़्यादा पसंद आई तो वो दिल्ली छोड़ मेघालय में बसना चाहता है और वहां जाकर वह चाय का व्यापार करना चाहता है। अब ये सभी जो अधिकार मोहन एंजॉय कर रहा है, क्या आप जानते हैं कि ये सभी के सभी अधिकार हर भारतीय नागरिक के पास हैं? और ये जो सभी के सभी मौलिक अधिकार हैं ये हमें एक ही आर्टिकल article nineteen में देखने को मिलते हैं। आज उसी article nineteen के ऊपर हम चर्चा करेंगे और देखेंगे कि article nineteen में हमें कौन से कौन से फ्रीडम्स मिले हुए हैं। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba and अगर आप मेरी वीडियोस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें या फिर लीगल क्विजेज में पार्टिसिपेट करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही में एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि मध्य प्रदेश जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं। study iq आपके लिए लेकर आया है एक इंटीग्रेटेड टेस्ट सीरीज जहां सेवन टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं only at four ninety nine. In seven test में one fifty questions each with full explanation आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं article nineteen की तरफ। देखिए article nineteen, हम बात करते हैं हमारे फंडामेंटल राइट्स की, तो तीन सबसे इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट्स हैं fourteen, article nineteen and article twenty one. इन तीनों को मिलाकर कहा जाता है गोल्डन ट्रायंगल। अब ये गोल्डन ट्रायंगल के जो article nineteen है वो हमें सिक्स फंडामेंटल फ्रीडम्स प्रोवाइड करता है। अब ये कौन से फ्रीडम्स हैं वो हम देखने वाले हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमें जो फ्रीडम मिला हुआ है that is freedom of speech and expression, यानी कि बोलने की आज़ादी और अभिव्यक्ति की आज़ादी। दूसरा है freedom to assemble peacefully and without arms. अब ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रीडम है कि आप सभी मिलकर अपने यहाँ पर ग्रुप बना सकते हैं, बट यहाँ पर आज़ादी है वो विदाउट आर्म्स असेंबल होने की। एंड तीसरा है freedom to form association, union और कोऑपरेटिव सोसाइटीज, जैसे कि हमने मोहन के केस में देखा। फिर आता है जी freedom to move freely throughout the territory of India. Fifth is freedom to reside and settle in any part of the territory of India and sixth is freedom to practice any profession और to carry out any occupation, trade और बिजनेस। ये छह के छह अधिकार या फ्रीडम्स आज इन्हीं पर हम चर्चा करेंगे, एक एक करके इन सभी को देखेंगे।
एक चीज यहाँ पर समझ लेनी जरूरी है कि ये छह अधिकार या जो फ्रीडम्स हमें मिले हुए हैं ये एब्सोल्यूट नहीं है, इन पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं जो कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो कि ज़रूरी भी हैं। आज वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं freedom of speech and expression की। तो ये हमें देखने को मिलता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट और ऐसा अधिकार है जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी ज़्यादा जजमेंट्स दी हैं और काफ़ी ज़्यादा इसे एक्सपैंड किया है। क्या है freedom of speech and expression, चलिए देखते हैं। कहते हैं जी freedom of speech and expression means right to speak and right to express oneself through any medium, words of mouth, writing या फिर पिक्चर्स, साइंस, इंटरनेट एटसेट्रा। अपने आप को अभिव्यक्त करना freedom of speech and expression है। आप अपने आप को लिखकर, बोलकर, साइंस के थ्रू या चुप रहकर भी अभिव्यक्त कर सकते हैं। Every citizen has the right to hold opinion and to be able to express it, including the right to receive and uh, impart information. देखिए, मैंने जैसे कि अभी कहा कि ये एक ऐसा अधिकार है जिसे सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी ज़्यादा वाइड कॉनोटेशन दी है। क्या क्या चीज़ें सुप्रीम कोर्ट ने इस अधिकार के अंडर लाई हैं, थोड़े से एग्जाम्पल्स हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले तो freedom of speech and expression के तहत हमें फ्रीडम ऑफ प्रेस दिया गया। अब ये एक इंपॉर्टेंट केस था, Bennett Coleman versus Union of India का केस रहा है नाइनटीन सेवेंटी टू का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, कहता है जी freedom of press is both qualitative and quantitative, freedom lies both in circulation and in content. यानी कि सरकार या फिर यहां पर सरकार की कोई एजेंसी प्रेस के ऊपर कोई भी प्रकार की रिस्ट्रिक्शंस यहां पर नहीं लगा सकती जो कि उनको freedom of speech and expression उनसे छीनती हो। यहाँ पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस ऑफ कोर्स लगाई जा सकती हैं, बट यहाँ पर जो समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर बताया गया कि भाई कोई प्री सेंसरशिप सरकार जो है प्रेस के ऊपर नहीं लगाई जा सकती, यानी कि सरकार ये मजबूर नहीं कर सकती न्यूज़पेपर्स को कि आप जो भी प्रिंट कर रहे हो उससे पहले हमें दिखाओ कि आप क्या प्रिंट करने वाले हो। साथ ही में यहाँ पर no pre stoppage of publication in newspaper of articles और मैटर्स ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस, यानी कि आप कोई ऐसे आर्टिकल्स पे, जैसे मान लीजिए देश में कोई समस्या चल रही है, let's say देश में महंगाई चल रही है, तो सरकार ये नहीं कह सकती कि महंगाई पर कोई भी आर्टिकल नहीं छापा जाएगा। फिर आता है जी फ्रीडम ऑफ सर्कुलर सर्कुलेशन, यानी कि सरकार एक न्यूज़पेपर कहाँ कहाँ सर्कुलेट होगा उस पर भी कोई पाबंदी नहीं लगा सकती। And no excessive taxes on the press. Basically मुद्दा ये ही था इस केस में भी कि भाई एक्सेसिव टैक्स जब आप लगा रहे हो तो आप एक तरह से यहाँ पे कोशिश कर रहे हो कि वो जो अखबार है उसे आप यहाँ पर कॉस्ट इम्पोज करके डिस्करेज करो, ये भी यहाँ पर नहीं किया जा सकता। फिर आता है जी right to know and to obtain information. Again जानकारी का अधिकार, state of U P versus Raj Narayan, वहां पर ये बात कही गई कि right to freedom of speech and expression में ही जानकारी का अधिकार भी आ जाता है। देखिए भाई, जब तक हमें कुछ पता नहीं होगा तो हम सरकार के खिलाफ कैसे बोल सकते हैं या सरकार की नीतियों के खिलाफ किस तरह से अपनी आवाज़ उठा सकते हैं जो कि हमें नहीं पसंद आती। तो यहाँ पर कहा गया that people have a right to know every public act, everything that is done in public way और बाय the public functionaries functionaries. यानी कि सरकार हमारे लिए क्या कर रही है, हम पब्लिक के लिए क्या कर रही है, ये हमें जानने का अधिकार है। हम तभी सरकार को या तो अप्रिशिएट कर पाएंगे या फिर सरकार के खिलाफ आवाज़ भी उठा पाएंगे, क्योंकि सरकार हमारे लिए ही कर रही है, हम ही द्वारा यहाँ पर चुनी गई है। कहता है जी when the public is aware of the acts of the government then transparency and accountability can prevail in the government. आप देखिए इसी के तहत हमें देखने को मिलता है कि freedom of speech and expression के तहत ही राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट हम लेकर आए भारत में, कब? दो हज़ार पाँच में। आगे बढ़ते हैं, right to know the antecedents and of the candidates at election. देखिए भाई, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस रहा Union of India versus Association for Democratic Reforms, दो हज़ार दो का ये केस है, जहां पर ये सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई जब तक, देखिए हम डेमोक्रेसी में भी क्या कर रहे हैं, हम अपनी वोट डाल रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर पार्टी के लिए, एक आइडियोलॉजी के लिए, एक कैंडिडेट के लिए वोट का इस्तेमाल कर रहे हैं। हम अपने आप को अभिव्यक्त कर रहे हैं एक तरीके से कि हम किस पार्टी के साथ हैं। अब किस कैंडिडेट को आप चुनना चाहते हो, आप तब तक एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन नहीं ले पाओगे जब तक उस कैंडिडेट के जो पुरानी जानकारी है वो सब आपके पास ना हो, यानी कि उससे जुड़े हुए क्या तथ्य हैं, क्या उसके ऊपर केसेस चल रहे हैं, कितनी उसकी प्रॉपर्टी है और किन किन बिजनेसेस में वो इन्वॉल्व रहा है, क्या उसके इंटरेस्ट रहे हैं। जब तक मुझे नहीं पता होगा मैं किस तरह से अपने वोट का सही इस्तेमाल कर सकूंगा। तो वोट का इस्तेमाल करना मतलब एक्सप्रेशन, वो एक्सप्रेशन के लिए मेरे पास उन कैंडिडेट्स की जानकारी होना जरूरी है, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया। फिर आता जी right to silence. Freedom of speech and expression में सिर्फ बोलना ही नहीं आ जाता, चुप रहना भी freedom of speech and expression का अधिकार है, और वो बात यहाँ पर Bijoy Emmanuel versus state of Kerala के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कही गई। एंड इसके बाद आता है जी right to fly national flag. अब नेशनल फ्लैग हमारी भावनाओं से जुड़ा हुआ है, our respect for our nation, our democracy, वो इससे जुड़ा हुआ है। इसीलिए जब हम अपने देश के झंडे को फहराना चाहते हैं, वो भी हमारा freedom of speech and expression का ही पार्ट है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने Union of India versus Naveen Jindal के इस केस में कही, दो हज़ार चार के इस केस में। सो, पहला जो अधिकार हमें article nineteen में मिलता है वो यही है।
दूसरा जो हमें यहाँ पर अधिकार मिलता है, अच्छा हम पहले अधिकार को ही एक बार और ज़्यादा डिटेल में देखें तो हमें देखने को मिलता है कि ये जो पहला अधिकार है it is not absolute. इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है you know reasonable restrictions लगाई गई हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में ही लगाई गई हैं। नाइनटीन वन ए में हमें ये पहला अधिकार मिला, that is freedom of speech and expression, and nineteen two जो ना article nineteen का क्लॉज टू है उसमें रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस जो हैं freedom of speech and expression पर लगाई गई हैं। क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं? सबसे पहले तो ये कि आपका freedom of speech and expression इस तरह से आप अभिव्यक्त नहीं कर सकते कि वो देश की संप्रभुता यानी कि देश की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के खिलाफ जाए, यानी कि आप कुछ ऐसा नहीं बोल सकते जिससे भारत की संप्रभुता और इंटीग्रिटी को खतरा पहुंचे। आप भारत को तोड़ने की बात नहीं कर सकते, भारत में सरकार को या तख्ता पलट करने की बात आप नहीं कर सकते। दूसरी बात है जी सिक्योरिटी ऑफ the state, यानी कि आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते जैसे हम देखते हैं कि जो भारत में एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं जो देश की सुरक्षा को खतरा पहुंचाना चाहती हैं, चाहे वो इंटरनल सिक्योरिटी हो या फिर एक्सटर्नल सिक्योरिटी हो, जैसे कि नक्सलाइट्स हम देखते हैं भारत में या फिर कुछ टेरर ग्रुप्स हम देखते हैं जो कि भड़काऊ भाषणबाजी करते हैं। फिर आता है जी friendly relations with the state, आप ऐसा भी कुछ नहीं कर सकते या बोल सकते जिससे हमारे देश के किसी दूसरे देश के साथ जो रिश्ते हैं वो खराब हों। फिर आता है पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी और मोरालिटी यहाँ पर हर्ट हो, आप ऐसा भी कुछ यहाँ पर बोल या एक्सप्रेस नहीं कर सकते। आप ये कोई ये नहीं कह सकता कि भाई मेरे पास freedom of speech and expression है तो मैं सबके सामने यहाँ पर गाली गलौज करूँगा, किसी को कुछ भी बोलना शुरू कर दूंगा, आप ऐसा नहीं कर सकते। या किसी धर्म को या किसी जाति को कुछ भी गलत बोलूँगा, आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उससे पब्लिक ऑर्डर बिगड़ता है। कहता है जी in relation to contempt of court, again contempt of court एक बहुत ही अहम मुद्दा बन जाता है क्योंकि जुडिशरी में आप सबका अगर पब्लिक का कोई विश्वास हिलाने वाली बात आप यहाँ पर नहीं कर सकते, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी आप यहाँ पे नहीं कर सकते, किसी को डिफेम आप यहाँ पर नहीं कर सकते। और साथ ही में यहाँ पर है इंसाइटमेंट ऑफ एन ऑफेंस, किसी को यहाँ पर दंगा फसाद या कोई और अपराध करने के लिए आप इंसाइट नहीं कर सकते। ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इस अधिकार पर लगाई गई। सेकंड आता है जी freedom of assemble, freedom to assemble peacefully and without arms. देखिए article nineteen वन बी में ये अधिकार दिया गया और article nineteen थ्री में, article nineteen क्लॉज थ्री में इस अधिकार पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं। क्या है ये अधिकार देखते हैं। कहता है जी freedom to assemble peacefully and without arms, कहता है इस it includes the right to hold public meetings, hunger strikes and right to take out processions. अब जैसे कि हमने बात की मोहन की, मोहन हर दिन अपने दोस्तों से मिल बैठता है, मिलकर वो भारत के भारत में चल रही गतिविधियों पर चर्चा कर रहा है। अब ये आप अपने दोस्तों के साथ मिलते हो, बैठते हो या कोई पॉलिटिकल रैली में जाते हो, कोई एन जी ओ की मीटिंग में जाते हो, एसोसिएशंस की मीटिंग में जाते हो, जहां भी जाते हो, ये जो इकट्ठे होने का आपको अधिकार है, मिल बैठने का जो अधिकार है, ये article nineteen क्लॉज टू में, क्लॉज वन बी में मिला हुआ है। अब यहां पर क्या कहा गया, आप हंगर स्ट्राइक्स भी कर सकते हो, पब्लिक मीटिंग्स भी कर सकते हो, वो सब इसी में इंक्लूडेड है। The assembly must be peaceful and without arms. अब ऐसा नहीं है कि नक्सल्स इकट्ठे होकर कह दें या टेररिस्ट इकट्ठे होकर कह दें जी हमारे पास तो अधिकार है देश में इकट्ठे होकर बैठने का। आपके पास अधिकार है अभिव्यक्ति का, बैठने का, मिल बैठने का, बट विदाउट आर्म्स है, यानी कि आप हथियारों के साथ इकट्ठे नहीं हो सकते, अनलॉफुल असेंबली के लिए इकट्ठे नहीं हो सकते, आप यहाँ पर अनलॉफुली इकट्ठे नहीं हो सकते। कहता है जी there is no right to hold an assembly on the government premises और प्राइवेट प्रॉपर्टी बिलोंगिंग to others. आप ये नहीं कह सकते कि किसी और की प्रॉपर्टी में इकट्ठे होकर हम यहाँ पर बैठेंगे और बातचीत करेंगे। नो, किसी की प्रॉपर्टी के ऊपर यहाँ पर आप यहाँ पर इकट्ठे नहीं हो सकते। आगे बढ़ते हैं, एक केस आया Himmat Lal versus police commissioner Bombay. यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली कुछ ऐसे रूल्स को स्ट्रक डाउन किया था जहां पर एक कमिश्नर ऑफ पुलिस को एम्पावर किया गया था total ban on public meetings, यानी कि आ, सरकार ने कमिश्नर ऑफ पुलिस को ये पावर दे दी थी कि वो अपनी मन मर्जी से जहां पर उन्हें ठीक लगे पब्लिक मीटिंग्स पर कंप्लीट बैन लगा सकते हैं। इस पूरे रूल्स को सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में स्टक डाउन कर दिया था, क्योंकि कंप्लीट बैन लगाना without reasonable restrictions is not given in the article nineteen. Article nineteen में क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस दी गई हैं? कहता है जी in in the interest of the sovereignty and integrity of the India and in interest of public order. ये दो रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे दी गई हैं कि भारत की संप्रभुता और भारत की इंटीग्रिटी पर अगर बात आती है तो आपको वहां रोका जा सकता है। मान लीजिए ऐसी कोई असेंबली होती है जहां पता है कि भाई वहां बात ही भारत को तोड़ने की होनी है या भारत के खिलाफ होनी है, तो वहां पर आप लोगों को असेंबल होने से रोका जा सकता है, जैसे कि हम नक्सल्स या टेररिस्ट को रोकते हैं। दूसरी बात है पब्लिक ऑर्डर जहां पर बिगड़ता हो, हमें लगता है कि भाई कोई प्रोसेशन हो रही है और दो ग्रुप्स के बीच में यहाँ पे दंगा फसाद हो सकता है, या एक ग्रुप यहाँ पर मिलकर मीटिंग करेगा और दूसरे ग्रुप के खिलाफ भाषणबाजी करेगा, वहां पर हम यहाँ पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के तहत रोक सकते हैं ऐसी असेंबली को। हमें देखने को मिलता है कि वो होता भी है, राइट। सो वो यहाँ पर है। Freedom to form associations, unions और कोऑपरेटिव सोसाइटीज। Article nineteen one C में हमें अधिकार मिला हुआ है कि हम एसोसिएशंस बनाएं, यूनियंस बनाएं और कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाएं। एंड article nineteen clause four में उस पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं। जैसे कि हमने मोहन के केस में देखा कि उसने अपनी कंपनी के एम्प्लॉइज को मिलाकर एक एसोसिएशन बनाई। अब ये एसोसिएशन यहाँ पर क्या होता है? एसोसिएशन का मतलब होता है a group of persons who have come together to achieve a common objective which may be for the benefit of the members of the welfare of the uh, or of the welfare uh, member uh, you know, या तो वो अपनी कंपनी के या फिर जो ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके बेनिफिट के लिए हो, या फिर जनरल पब्लिक के बेनिफिट के लिए भी वो एसोसिएशन बनाई जा सकती है, या फिर साइंटिफिक, चैरिटेबल और एनी अदर पर्पस।
यानी कि कोई भी पर्पस यहां हो सकता है except the reasonable restrictions. Alright, so आप अपने फायदे के लिए भी बना सकते हो, जनरल पब्लिक के फायदे के लिए भी बना सकते हो या कोई और पर्पस के लिए भी बना सकते हो। अब राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस में ही कंपनीज बनाने का, society, trade union, partnership firms etcetera बनाने का भी अधिकार आ जाता है। And includes right not to be member of association. अब ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है कि जहां पर आपके पास ये अधिकार है कि आप राइट टू फॉर्म एसोसिएशन है, यानी कि आप एसोसिएशन बना सकते हो, वहीं आपके पास ये भी अधिकार इसी में आ जाता है कि आपको कोई फोर्सफुली किसी एसोसिएशन का मेंबर नहीं बना सकता, यानी कि आपको ये फोर्स नहीं किया जा सकता है कि भाई आप इस एसोसिएशन के मेंबर बनो, वो भी इसी में आ जाता है। फिर कहता है जी no fundamental right to recognition of association. आप एसोसिएशन तो बना सकते हो, लेकिन इसमें यह कतई नहीं कहा गया कि आपकी वो जो एसोसिएशन होगी उसे सरकार की तरफ से कोई रिकॉग्निशन या पहचान मिलेगी ही मिलेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा गया इस आर्टिकल के तहत। सो आप ये क्लेम नहीं कर सकते कि भाई हमारी एसोसिएशन है, सरकार उसे पहचान करे, उसे रिकॉग्नाइज करे, इस तरह से आप वहां पे डिमांड नहीं कर सकते। क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं? कहता है जी in the interest of sovereignty and integrity of India and in the interest of public order और मोर्टेलिटी सॉरी मोरालिटी। वही सारी बातें यहाँ पर दोबारा लागू हो गई कि भाई एसोसिएशन बनाओ, लेकिन कोई ऐसी एसोसिएशन ना बने जो कि पब्लिक इंटरेस्ट या मोरालिटी के खिलाफ जाती हो। फिर आता है next, that is freedom to move freely throughout the territory of India and freedom to reside in and settle in any part of the territory of India. ये दो अधिकार हैं, दो इकट्ठे मैंने यहाँ पे डिस्कस किए, nineteen clause one sub clause D and nineteen one E के ये दो अधिकार हैं। नाइनटीन फाइव में इन पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है। पहला तो है कि भाई भारत में आप कहीं पे भी जा सकते हो। दूसरा है कि भारत में कहीं भी आप सेटल डाउन हो सकते हो, यानी कि हरियाणा का एक आदमी वेस्ट बंगाल में जाकर सेटल डाउन हो सकता है, नागालैंड का एक व्यक्ति तमिलनाडु में जाकर सेटल डाउन हो सकता है और केरला का एक व्यक्ति जम्मू कश्मीर में जाकर भी सेटल डाउन हो सकता है। एक चीज यहां पर जो देखने की है वो ये कि इस पर भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं, लगाई जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक एब्सोल्यूट राइट नहीं है कि आप कहीं पर भी घूमने जा सकते हो या कहीं पे भी सेटल डाउन हो सकते हो। क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है? Again interest of general public and for the protection and interest of any scheduled tribe. देखिए भाई, आपको शेड्यूल्ड एरियाज में हर जगह जाने की परमिशन नहीं होती है। कई सारे ऐसे एरियाज होते हैं जहां पर जो लोकल कम्युनिटीज होती हैं, खास करके जो लोकल शेड्यूल्ड ट्राइब्स होती हैं, वो काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल होती हैं बाहर के जो भी इंटरवेंशंस होते हैं उनसे। यानी कि बाहर के व्यक्ति अगर कोई वहां जाएंगे तो उनका जो कल्चर है, उनका जो रहन सहन है, साथ में उनकी जो हेल्थ है, उन सभी को नुकसान पहुंच सकता है। ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट्स या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं आपकी उस मूवमेंट पे, यानी कि कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर जाने पर आपको पाबंदी लगाई जा सकती है या जहां पर सेटल डाउन होने पर आप पर पाबंदी लगाई जा सकती है। आगे बढ़ते हैं, freedom to practice any profession और to carry carry out any occupation, trade और बिजनेस। Article nineteen one जी में ये बात कही गई और नाइनटीन सिक्स में इस पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई। अब जैसे कि मैंने कहा कि फ्रीडम टू प्रैक्टिस और you know start any business या प्रोफेशन, ऑक्यूपेशन, ट्रेड, कुछ भी आपको शुरू करने की आज़ादी है, but at the same time आपको शट डाउन करने की भी आज़ादी है, यानी कि बिजनेस शुरू करने का भी अधिकार इसी में है, बिजनेस बंद करने का भी अधिकार इसी में मिला हुआ है। There is no right to carry any dangerous, again please understand, जैसे कि हमने अभी कहा कि भाई हमें शुरुआत करने की आज़ादी तो है business, at the same time reasonable restrictions लगाई जाती हैं। हम ये नहीं कह सकते कि भाई क्योंकि मुझे बिजनेस, कोई भी बिजनेस शुरुआत करने की आज़ादी है तो मैं यहाँ पर let's say कि कोई इलीगल एक्टिविटी का ही बिजनेस, जैसे कि आ, आ, माफिया या कोई इस तरह का कोई बिजनेस शुरू कर दूं, या फिर सुपारी लेने का किसी का बिजनेस शुरू कर दूं, है ना, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग्स का बिजनेस या ड्रग्स ओपनली सेल करने का कोई बिजनेस इस तरह से शुरू कर दूं, ऐसा नहीं कर सकते। सो, ऐसा कोई भी बिजनेस या एक्टिविटी जो कि डेंजरस हो या फिर एंटी सोशल हो या कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हो, ऐसा आ, कोई बिजनेस या ऑक्यूपेशन आपको शुरू करने की आज़ादी नहीं मिल सकती। It does not include the right to protection from competition in India. देखिए भाई, आपको बिजनेस शुरू करने की आज़ादी है, इसका मतलब ये नहीं है कि केवल आप ही के पास है वो आज़ादी, दूसरों के पास भी है। आप ये नहीं कह सकते कि भाई मेरा बिजनेस है, मेरे बिजनेस को बचाना सरकार की जिम्मेवारी है, तो इसका मतलब दूसरों को बिजनेस ही ना करने दिया है दिया जाए क्योंकि उनका बिजनेस शुरू होगा तो मेरा बिजनेस पे असर पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते। बिजनेस का मतलब ये नहीं है या आर्टिकल नाइनटीन वन जी का मतलब ये नहीं है कि आप ही के पास वो अधिकार है, सबके पास अधिकार है। कंपटीशन को रोका नहीं जा सकता, इनफैक्ट उसे एनकरेज किया जाएगा। Vishakha versus state of Rajasthan में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही गई थी कि भाई ये जो sexual harassment of women at work place होती है, इससे महिलाओं को जो आर्टिकल नाइनटीन वन जी में अधिकार मिला हुआ है, that is right to open any occupation, business etcetera, और उस पर असर पड़ता है, वो इन्फ्रिंज होता है। यानी कि महिलाओं का sexual exploitation at work place इनके right to do any business occupation और एनी ट्रेड पर असर डालता है, क्योंकि वो फिर डिस्करेज होती हैं। सो, ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे आते हैं जी reasonable restrictions. Again reasonable restrictions, जैसे कि हमने बात की कि आ, आप यहाँ पर क्या कहा गया, कहता है जी empowers the state to lay down by the law the professional or technical qualifications necessary for practicing any profession or carrying on any occupation, trade or business. Please understand one thing, कि कई सारे ऐसे बिजनेसेस होते हैं जहां पर कुछ रिक्वायरमेंट्स रहती हैं कि आप इतनी आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इतनी आपकी स्किल सेट होना चाहिए, इतने आपकी बेसिक जो है मिनिमम रिक्वायरमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर होनी चाहिए, तभी आप वो बिजनेस शुरू कर सकते हैं और वो यहाँ पर सरकार ले डाउन कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहते हैं तो सीए की जो क्वालिफिकेशन है आपके पास होनी चाहिए। अगर आप एक वकील बनना चाहते हैं तो एल एल बी की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ये सरकार ले डाउन कर सकती है। अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो एम बी बी एस की डिग्री कम से कम आपके पास यहाँ पर हो, या जो भी रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशंस हैं वो आपके पास होनी चाहिए और सरकार ये ले डाउन कर सकती है। It is a reasonable restriction जो कि यहाँ पर article nineteen वन जी के ऊपर लगाई जाती है। इसी तरह से फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर कोई मेडिकल कॉलेज खोलना चाहते हैं तो जो भी रिक्विजिट इंफ्रास्ट्रक्चर है मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए वो आपके पास होना जरूरी है। ये सभी तरह की रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर लगाई जा सकती हैं। तो ये है article nineteen वन और इसमें हमने देखा कि क्या क्या हमें अधिकार मिले हुए हैं। मेरा एक सवाल आपसे है कि हमें राइट टू प्रॉपर्टी भी पहले इसी आर्टिकल में मिला हुआ था, कब उस राइट टू प्रॉपर्टी को यहाँ से हटाकर और कहाँ शिफ्ट किया गया वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। दूसरी बात ये कि ये जो article nineteen वन मिला हुआ है हमें, जिसमें हमें बहुत सारे फ्रीडम्स मिले हुए हैं, इनमें आपको अपनी कॉमन एवरीडे लाइफ में कहाँ कहाँ इनको आप देखते हैं लागू होता हुआ, अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इंतज़ार रहेगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.